Hello everyone, welcome to our channel. आज मैं आपको आर्म होल शेपर की हेल्प से स्लीव का शेप देना बताऊँगी। फ्रंट पार्ट का, बैक पार्ट का, दोनों का हम शेप देना सीखेंगे बहुत ही आसानी से। ये शेपर होना चाहिए बस आपके पास। तो यहाँ पर मैंने बेसिक sleeves के लिए कपड़ा लिया हुआ है, जिसे हम दोनों बाजू के लिए फैब्रिक लेते हैं। मैं यहाँ पर देखिए कपड़े को आपको बता देती हूँ खोलकर। देखिए कुछ इस तरह से आप कपड़ा फोल्ड करते हैं, ये हमारा डबल फोल्ड में इसमें दोनों sleeves बन जाएगी हमारी। ये देखिए इस तरह से डबल फोल्ड है ये कपड़ा और इस तरह से एक बार और फोल्ड कर लेंगे तो ये हमारा फोर फोल्ड हो जाएगा। अब बात आती है कि कपड़ा कितना लेना है, फोर फोल्ड में कपड़ा कितना होना चाहिए। तो देखिए चेस्ट के अकॉर्डिंग रहता है, जितना भी चेस्ट का फोर्थ पार्ट आ रहा है उसके अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। उसमें आधा से एक इंच एक्स्ट्रा लेना चाहे तो भी ले सकते हैं, ठीक है, ज़्यादा एक्स्ट्रा भी आपको नहीं लेना है। और इस तरह से आप तिरछे में अगर आप आर्म होल मेजर करते हैं तो आर्म होल का देख लीजिए कि आपके आर्म होल के बराबर ये आ रहा है या नहीं विद सिलाई मार्जिन, ठीक है। तो दोनों तरीके में से जिस तरह से आप मेजर करते हैं, आर्म होल से मेजर करते हैं तो आर्म होल से आप देख सकते हैं तिरछा रखकर, या आप चेस्ट के हिसाब से निकालते हैं तो चेस्ट के हिसाब से, ठीक है। अब यहाँ पर लंबाई देख लीजिए, जितनी भी आपको लंबाई तैयार चाहिए उसमें आपको वन इंच एक्स्ट्रा लेना है। जैसे मुझे साढ़े ग्यारह तैयार चाहिए तो मैंने साढ़े बारह ले ली है, एक इंच सिलाई मार्जिन हमें लेना होता है, ठीक है। अब देखिए नॉर्मल अगर आपकी साइज है तो तीन इंच, फिर साढ़े तीन या चार, इस तरह से शेप दिया जाता है। मीडियम है तो साढ़े तीन पर दे दीजिए, थ्री पॉइंट फाइव पर, ठीक है, मीडियम साइज में। छोटे में तीन, हैवी साइज में चार इंच तक। और इस तरह से मैंने लाइन बना दी है। अब लाइन बनाने के बाद सबसे पहले मैं आपको बैक पार्ट का शेप बताऊंगी। देखिए मेरी तरफ फोल्डेड साइड है यानी कि बंद भाग है और इस तरफ कपड़े का खुला भाग है। पहले हम sleeves का जो बैक पार्ट में शेप लगता है, जो बैक पार्ट में अटैच होती है sleeves, वो शेप देना सीखेंगे, ठीक है। तो इसके लिए आपको इस तरह से जो 3.5 का निशान है वहां से यहाँ तक इस तरह से स्केल रखकर तिरछी लाइन बना लेना है। अब इस लाइन का सेंटर निकालेंगे यानी कि मिड पॉइंट में एक मार्क कर देंगे हम। तो इस तरह से मैंने निशान लगा दिया सेंटर निकाल कर। अब इस निशान पर आपको आधा से पौना इंच लेना है यानी कि 0.5 या 0.75 पर एक मार्क कर देना है। मीडियम साइज में आप 0.75 ले सकते हैं या चाहे तो आप हाफ इंच भी ले सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। पौना से आधा इंच लेना है। अब उसके बाद इस तरह से शेपर को रखेंगे हम और शेप लगाएंगे। जैसे कि मैं आपको वीडियो में बता रही हूँ, काफी ईजी है ये शेप देना। ये जो शेप बना रहे हैं ये किसी भी ड्रेस के, ब्लाउज के, कुर्ती के बैक पार्ट में अटैच होता है, ठीक है। तो काफी स्मूथली आप ये शेप दे सकते हैं। देखा आपने, काफी अच्छे से शेप भी आ जाएगा आपका आर्म होल शेपर की हेल्प से। तो ये हो गया हमारा बैक का शेप। अब हमें सीखना है फ्रंट पार्ट का शेप, वो भी मैं आपको शेपर की हेल्प से ही बताऊंगी। तो चलिए अब फ्रंट का शेप देख लेते हैं। तो देखिए वही 3.5 पर मैंने लाइन मार्क की है। अब आपको शेपर को कुछ इस तरह से रखना है। ये शेप आपके ड्रेस के फ्रंट पार्ट में रहेगा और इस तरह से जो कर्व है उसी में मार्क करना है। बहुत ज़्यादा ऊपर जो ज़्यादा गोल आ रहा है ना, वहाँ तक मार्क नहीं करना है। देखिए आप वीडियो में देख पा रहे हैं, इतना मैंने निशान लिया। अब मैं इसे पलट दिया है मैंने शेपर को। पहले ऐसे था शेपर, अब मैंने पलट दिया और इस तरह से सेट करके रख दिया। तो ये आपका फ्रंट का शेप आप देखिए कितनी फिनिशिंग से आएगा। इससे पहले आपने इस तरह का वीडियो शायद ही देखा होगा। यहाँ पर नुक बन रही है तो इसे क्लियर कर देंगे। मैंने फ्रंट और बैक के शेप आपको अलग अलग इसलिए बताया ताकि आप कंफ्यूज ना हो। तो देखिए किस तरह से ये स्मूथली शेप बन गया, आप काफ़ी परफेक्टली आप शेप बना लेंगे और आपको दिक्कत भी नहीं आएगी। तो I hope आज का तरीका आपको अच्छा लगा हो। मैं यहाँ पर कटिंग वगैरह करके आपको नहीं बताऊँगी, मैंने दोनों तरह से आपको मार्किंग बता दी है कि फ्रंट में किस तरह से शेप देना है, बैक में किस तरफ से देना है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।